कैसे डिस्क्राइब करेंगे देश के लिए दो दो तुकूर्ण पदक लाए हैं आपने वहाँ पर स्वाण लाए था और यहाँ पर पदक का करण बदला है भारत चाहर ब्रॉंजी रफा पदक का रंग बदला है यह दो तुकूर्ण ने बिलकुल देखो कंट्री के लिए चल रही है उनके अभी काम करना है और जो कम्या है उनको सुधा रहेंगे टीम के साथ बैठके बात करेंगे और अच्छा रहा है तुटली अगर ओल ओवर देखे तो अपनी इंडिया की परफॉर्मेस अच्छी रही है टोक्यू के साथ वही गोल्ड या बरॉन शिलवर उन से चूग जाते हैं लेकिन आने वाले टाइम में यह साइन है कि ऐसे ही और ज्यादा मैडल बढ़ेंगे हमारे तोक्यो में 87.5 पांच सी उपर फेका था और आपका स्वर्ण आया यहां पर नमासी से भी ज्यादा फेका लेकिन आपको यहां पर सिलवर मैडल मिला तो इससे स आपको चलता है कि जावलिंग कोंपेटिशन दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है और बिल्कुल आपके विरोधी अर्शन ददीम ने से का 92.9 चनल एक्स्राडिनरी थो था इसको ध्याव में रखते वे लगता है कि हाँ यह आज वो दिन था जहां जहां कोंपेटिशन का गेम्स में अपना दिन था तो हर एक एथलीट का जो बोड़ी है वो एक एक उस दिन अलग कि उसमें होती है हर चीज परफेक्ट होती है जैसे अरसद की थी अपना भी काफी अच्छा रहा लेकिन फिर भी कुछ मुझे लग रहा है कि कुछ चीजे हैं और एक थोड़ी सी इ इंजरी है इसको थोड़ा ठीक करके जो फोकस इंजरी की तरफ रहता है खेलते टाइम वो उस पे ना हो और परफॉर्मेंस पे हो तो थरोद का तो बहुत अच्छा है अंदर अंदर थरोद हो है पर वो निकलेगी जब ही जब एक बार सब तरीके से फिट हो जाएंगे और म अंदर ये अंदर जो चैंपियन है नीरेक चुपरा और जो गोल्ड जितने कि इसके आदर 23 पर ये लग रहा है राष्ट्रेगान में ही बजा दीता है देखो राष्ट्रेगान तो बिलकुल वो तो मन में थाई और वही है सब की उमीद भी थी और हमेशा उस पे खरा भी उ अच्छा रहा है और आगे आने वाले टाइम में भी अच्छा रहेगा लेकिन आज शायद से वो नहीं था कि आज नहीं बजवा पाहेंगे राष्ट्रेगान लेकिन ऐसा हमेशा नहीं होता आगे फिर मोका मिलेगा और फिर फिर से हमारा राष्ट्रेगान होगा पैरिस में नहीं तो कहीं और से ही